नमस्कार, NCERT Guruji में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यह है क्लास सिक्स की संस्कृत की किताब रुचिरा का चैप्टर 15 पंचदशः पाठ Matulchandra. Matulchandra दो शब्दों से बना है, मातुल और चंद्र। मातुल मामा को कहते हैं और चंद्र चांद को। तो यह पाठ है चंदा मामा। आइए इसे पढ़ें। कुत आगच्छसि Matulchandra, कुत्र गमिष्यसि Matulchandra. कुत मतलब कहाँ, कहाँ से आते हो हे चंदा मामा और कहाँ जाओगे हे चंदा मामा। अतिशय विस्तृत नीलाकाशः, ये शब्द चार शब्दों से बना है, अतिशय, विस्तृत, नील और आकाशः। अतिशय मतलब बहुत, विस्तृत मतलब बड़ा, नील मतलब नीला, आकाश के इस बहुत बड़े नीले आकाश में नैव दृश्यते क्वचिद अवकाशः। नीला आकाश जो बहुत बड़ा और बहुत दूर दूर तक फैला है, उसमें कहीं खाली जगह नहीं दिखाई देता। कथम प्रयास्यसि Matulchandra, कुत आगच्छसि Matulchandra. प्रयास्यसि मतलब जाओगे, कैसे जाओगे हे चंदा मामा इस आकाश में जहां कोई खाली जगह दिखाई नहीं देता, और कहां से आते हो हे चंदा मामा। कथम आयासी नभो मम गेहम। कथम आयासी दो शब्दों से बना है, कथम और आयासी। कथम मतलब क्यों, आयासी मतलब आते हो, न मतलब नहीं, भो मतलब तुम, कि हे चंदा मामा तुम मेरे घर, गेहम मतलब घर, तुम मेरे घर क्यों नहीं आते हो हे चंदा मामा। मातुल किरसी कथम न स्नेहम, हे मामा तुम स्नेह क्यों नहीं बरसाते हो, प्यार क्यों नहीं बरसाते हो, मेरे घर क्यों नहीं आते हो। किरसी मतलब बिखेरना, बरसाना। कदा अगमिष्यसि Matulchandra, इस टेढ़े एस जैसे चीज को अ पढ़ते हैं। कदा अगमिष्यसि Matulchandra, कब आओगे हे चंदा मामा। कुत आगच्छसि Matulchandra, कहाँ से आते हो हे चंदा मामा। धवलम तव चंद्रिका वितानम तारक खचितम सित परिधानम मह्यम दास्यसि Matulchandra कुत आगच्छसि Matulchandra. धवलम उजले को कहते हैं, चंद्रिका वितानम दो शब्दों से बना है, चंद्रिका और अवितानम, चांदनी का फैलाव। तो बच्चा इस तरह कहता है कि चांद आपकी जो उजली रोशनी है वो फैली हुई है। तारक खचितम सित परिधानम, तारक खचितम मतलब तारों से भरा हुआ, सित परिधानम मतलब सफेद चादर, मह्यम मतलब मुझे, दास्यसी मतलब दोगे, Matulchandra मतलब चंदा मामा। तो इसे इस तरह कहेंगे कि तुम्हारी फैली हुई चांदनी सफेद है, उजली है, तुमने जो कपड़ा पहन रखा है वो तारों से भरा हुआ है। हे चंदा मामा क्या यह वस्त्र, क्या यह कपड़ा तुम मुझे दोगे। चंदा मामा तुम कहाँ से आते हो। कुत आगच्छसि Matulchandra.
त्वरित में ही माम स्रवाय गीतिम प्रिय मातुल वरधय में प्रीतिम किन्नायासी मातुल चंद्र कुत्र आगच्छसि मातुल चंद्र। त्वरित में ही दो शब्दों से बना है, त्वरितम प्लस एहि। त्वरितम मतलब जल्दी, एही मतलब आओ, जल्दी आओ मुझे गीत सुनाओ, श्रावय मतलब सुनाओ, गीतिम मतलब गीत, जल्दी आओ मुझे गीत सुनाओ, प्यारे मामा प्रिय मातुल, वरधाय में प्रीतिम प्रेम बढ़ाओ। किन्नायासी तीन शब्दों से बना है, किम प्लस न प्लस आयसी, क्यों नहीं आते हो हे मातुल चंद्र, हे चंदा मामा, कहाँ से आते हो हे चंदा मामा, कुत आगच्छसि मातुल चंद्र। मुझे उम्मीद है आपको ये कविता समझ आई होगी। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। आइए हम प्रश्न अभ्यास को देखते हैं। पहला प्रश्न है, बाल गीतम सभिनयम सस्वरम गायत। बच्चे के इस गीत को एक्टिंग करके और गाकर बताइए, ये आपका काम है। अगला प्रश्न है, पद्यांशान योजयत। कविता के टुकड़े को जोड़ना है। मातुल किरसी कथम न स्नेहम, कि हे मामा तुम अपने प्रेम को स्नेह को क्यों नहीं बिखेरते हो। तारक खचितम चंद्रिका वितानम, तारों से भरा हुआ चांदनी का फैलाव। त्वरितम में ही माम श्रवाय गीतिम, जल्दी आओ मुझे गीत सुनाओ। अतिशय विस्तृत नीलाकाशः, बहुत दूर तक फैला हुआ नीला आकाश। धवलम तव सित परिधानम, तुम्हारी चादर तुम्हारा पहनावा उजला है। अगला प्रश्न है, पद्यांशेषु रिक्त स्थानानि पूरयत। कविता के टुकड़े का खाली स्थान भरिए। प्रिय मातुल डैश में प्रीतिम वरधाय में प्रीतिम, हे प्रिय मामा मेरे प्रेम को बढ़ाओ। कथम प्रयास्यसि मातुल चंद्रः, कहाँ जा रहे हो हे चंदा मामा। नैवं दृश्यते क्वचिदवकाशम, इस फैले हुए आकाश में कहीं खाली जगह दिखाई नहीं देता। मह्यम दास्यसि मातुल चंद्र, मुझे दोगे चंदा मामा यह अपना उजला वस्त्र जो तारों से भरा हुआ है। कथम आयासी नभो मम गेहम, मेरे घर क्यों नहीं आते हो तुम हे चंदा मामा। अगला प्रश्न है, प्रश्नानाम उत्तरानि लिखता, इन प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पहला है, अस्मिन् पाठे कः मातुलः, इस पाठ में मामा कौन है? तो इस पाठ में मामा चंद्र हैं, चांद हैं, तो अस्मिन् पाठे चंद्रः मातुलः। नीलाकाशः कीदृशः अस्ति, नीलाकाश कैसा है? तो नीलाकाश विस्तृत है, बड़ा है, नीलाकाशः विस्तृतः अस्ति। अगला है, मातुल चंद्रः किम न करोति, चंदा मामा क्या नहीं करते हैं? तो चंदा मामा प्रेम नहीं करते हैं, मातुल चंद्रः स्नेहम न करोति, स्नेह नहीं करते हैं। अगला है, किम श्रावयितुम शिशु चंद्रम कथयति, बच्चा चांद को क्या सुनाने को कहता है? तो बच्चा चांद को गीत सुनाने को कहता है, गीतिम श्रावयितुम शिशु चंद्रम कथयति। अगला प्रश्न है, चंद्रस्य सित परिधानम कथम अस्ति, चांद की चादर कैसी है? तो चांद की चादर तारों से भरी हुई है, तारे लगे हुए हैं उनकी चादर में।
चन्द्रस्य सितपरिधानं तारकखचितम् अस्ति।
अगला प्रश्न है, उदाहरणानुसारं निम्नलिखित पदानि संबोधने परिवर्तयत। उदाहरण में जिस तरह बताया गया है उस तरह इन शब्दों को संबोधन में बदलिए। चंद्र का संबोधन चंद्र के बाद इस तरह एक्सक्लेमेशन मार्क लगा देंगे। उसी तरह शिष्य का शिष्य के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क, गोपाल का गोपाल के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क, जिस तरह बालिका का बालिके के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क, उसी तरह प्रियंवदा का प्रियंवदे के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क, लता का लते के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क, फलम का फल के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क, मित्रम का मित्र के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क, पुस्तकम का पुस्तक के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क, रविः का रवे के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क, मुनिः का मुने के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क, कविः का कवे के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क, साधुः का साधो के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क, भानुः का भानो के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क, पशुः का पशोः के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क, नदी का नदी के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क, यहाँ हर शिकार हो गया है। उसी तरह देवी का देवी हर शिकार के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क और मानिनी का मानिनी नौ में हर शिकार के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क। तो इस तरह आप संबोधन बना सकते हैं इन शब्दों का। अगला प्रश्न है, मंजुषात उपयुक्तानाम अव्यय पदानाम प्रयोगेन रिक्तस्थानानि पूरयत। इस बॉक्स से सही अव्यय पद का प्रयोग करके खाली स्थान को भरिए। जगन्नाथपुरी डैश अस्ति, यहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह है, तो प्रश्न पूछा जा रहा है कि जगन्नाथपुरी कहाँ है, कुत्र। त्वम डैश पुरीम गमिष्यसि, तुम कब पुरी जाओगे। गंगा नदी डैश प्रवहति, गंगा नदी कहाँ बहती है, गंगा नदी कुतः प्रवहति। तव स्वास्थ्यम डैश अस्ति, तुम्हारा स्वास्थ्य कैसा है, तव स्वास्थ्यम कथम अस्ति। वर्षा काले मयूराः डैश कुर्वन्ति, वर्षा के समय मोर क्या करते हैं, किम कुर्वन्ति। अगला है तत्सम शब्दान लिखत। तद्भव जो बिगड़ा हुआ रूप है उसे कहते हैं और तत्सम जो ओरिजिनल शब्द है उसे कहते हैं। आमतौर पे तद्भव हिंदी होता है और तत्सम संस्कृत। तो मामा के लिए संस्कृत मातुल होता है, मोर के लिए मयूरः, तारा के लिए तारकम, कोयल के लिए कोकिलः, कबूतर के लिए कपोतः। मुझे उम्मीद है आपको ये पाठ समझ आया होगा। हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूँ आपसे किसी और सब्जेक्ट में किसी और वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।